हेलो दोस्तों, मैं हूं इंताफ और आप देख रहे हैं Informational Classes. आज हम लोग इस video में बात करने वाले हैं SBI PO जो बैंक है उसमें बहाली आई हुई है पीओ के लिए 2000 पदों के लिए टोटल बहाली आई हुई है और इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं इस video में, तो बने रहेगा अंत तक ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। जनरल EWC OBC के लिए सात सौ पचास रुपये लगेंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं एससी और एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए एक सौ पच्चीस रुपये लगेंगे। कैसे पेमेंट कर सकते हैं तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा ऑनलाइन आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो देखिए start date for apply online payment of fee तो दो चार दो हज़ार उन्नीस यानी दो अप्रैल से यह अप्लाई होना शुरू हो चुका है। उसके बाद last date to apply online payment of fee तो बाईस चार दो हज़ार उन्नीस यानी बाईस अप्रैल तक ही अप्लाई किया जाएगा, यानी आपको पूरे ट्वेंटी डेज में ही आपको फॉर्म को भर लेना है और कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद date for editing application details तो देखिए बाईस चार दो हज़ार उन्नीस लास्ट डेट है। अगर कोई मिस्टेक हो गया है आपके एप्लीकेशन में तो आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं बाईस चार दो हज़ार उन्नीस तक ही। उसके बाद date for download of call letters for online preliminary examination third week of May 2019, यानी जो कॉल लेटर होता है यानी एडमिट कार्ड होता है तो मई के तीसरे सप्ताह से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Last date for printing your application तो सात पाँच दो हज़ार उन्नीस तक आप उसका जो भी फॉर्म भरे हैं उसका एप्लीकेशन का जीरोक्स निकलवा सकते हैं, प्रिंट निकलवा सकते हैं, उसके बाद नहीं निकलवा सकते हैं, यानी लास्ट डेट है। उसके बाद एग्जाम कब होगा तो देखिए आठ, नौ, पंद्रह और सोलह जून को यह एग्जाम होगा, जैसे कि आपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। उसके बाद देखिए date for result online examination, जो पीटी का एग्जाम होगा यानी प्रीलिमिनरी का जो एग्जाम होगा वो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई यानी फर्स्ट वीक जो जुलाई का पहले सप्ताह में उसका रिजल्ट हो जाएगा। उसके बाद फिर उसमें आपका सिलेक्शन हो जाता है तो देखिए आपको फिर जो कॉल लेटर आएंगे मेंस के एग्जाम के लिए सेकेंड ऑफ जुलाई में उसका आप कॉल लेटर या एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। और फिर उसका जो डेट ऑफ कंडक्ट ऑनलाइन तो एग्ज़ाम कब होगा तो बीस जुलाई को उसका भी एग्ज़ाम होगा मेंस का। फिर अगर मेंस में आपका सिलेक्शन कब हो गया यानी होगा उसका जो रिजल्ट आएगा तो थर्ड वीक ऑफ अगस्त, तो तीसरे सप्ताह में यानी अगस्त के तीसरे सप्ताह में उस मेंस का भी रिजल्ट आएगा। उसके देखिए date for download call letters for group exercise और इंटरव्यू, जो अगर मेंस में भी आपका सिलेक्शन हो जाता है तो इंटरव्यू के लिए आपको चौथे सप्ताह में अगस्त के चौथे सप्ताह में फिर से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा, प्रिंट उसका लेना पड़ेगा। और date for conduct of group exercising interview, उसका जो इंटरव्यू होगा ग्रुप एक्सरसाइज होगा वह सितंबर के महीने में होगा। Date for declaration final result, और जो फाइनल रिजल्ट आएगा यानी पूरी तरह से मेरिट लिस्ट बनकर के आप जिसका सिलेक्शन हो जाएगा पूरी कंप्लीट तरीके से उसका जो रिजल्ट आएगा सेकेंड वीक वीक ऑफ अक्टूबर, यानी अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, उसी में पता चलेगा किसका हुआ किसका नहीं हुआ। उसके बाद देखिए जो भी ट्रेनिंग होता है ओबीसी एसटी के लिए, तो उसका ट्रेनिंग जो होता है उसके लिए अगर एडमिट कार्ड निकलवाना चाहते हैं तो सेकेंड वीक ऑफ मई में निकलवा सकते हैं, और जो ट्रेनिंग दिया जाएगा वो फोर्थ वीक ऑफ मई में ट्रेनिंग दिया जाएगा। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो एक चार दो हज़ार उन्नीस तक अगर 21 साल के हो गए तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, और मैक्सिमम यानी अधिक से अधिक जो उम्र है वो 30 साल है, अगर 30 साल से अधिक हैं तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। आपको छूट भी दिया जाएगा, जो भी नियम कानून है सरकार के द्वारा बनाई गई उसमें छूट भी मिलेगा। चलिए बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की। तो देखिए ग्रेजुएशन है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, या लास्ट ईयर में है, फाइनल ईयर में है ग्रेजुएशन के, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। कोई भी किसी भी साइंस, कॉमर्स, जिस आर्ट्स से किसी भी स्ट्रीम से हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप फॉर्म को भर सकते हैं, आप एलिजिबल हैं। चलिए डिटेल्स में बात कर लेते हैं कि पोस्ट कितने हैं किस कैटेगरी में। तो देखिए जनरल कैटेगरी में 810 पोस्ट हैं, ओबीसी में 540, एससी में 300, एसटी में 150 और ईडब्ल्यूएस में 200। तो देखिए आप फॉर्म कैसे भरेंगे, कहाँ पे भरेंगे, तो देखिए फॉर्म भरने के लिए आपको करना क्या होगा, W W S B I dot C O dot in पे जाकर आप उसको फॉर्म को भर सकते हैं। तो I hope यह video पसंद आया होगा, लाइक करें, शेयर करें। अगर चैनल पर नए आए हैं, ऐसे ही बहाली से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो इस चैनल को subscribe कर सकते हैं। आपका video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।